प्रॉट प्रॉट दोस्तों मैं हूं संकल्प और पिछले व्लॉग को कंटिन्यू करते हुए हम अभी पहुच चुके हैं मॉस्को और अभी बस से एरपोर्ट में जा रहा है यार आप लोग देख सकते हो कि यह काफी बड़ा एरपोर्ट है मॉस्को का और यह हम एरपोर्ट के अंदर पहुच चुके हैं चार गंटे का ट्रैवल करके नो से बिस से बढ़ीख को भी का आढ़ीख को प्राइबड से बस्चाइब और शेख बंटेग देख से प्राइब प्राइब बड़ीग अर प्राइब देख बड़ीग कोई से बसे बड़ीख का चारइब झाँड इ। आप सब लोग देख सकते हो गाइस की यह काफी बड़िया एरपोर्ट है काफी ब्यूटिफुल है तो चलिए अभी मैं आपको वाटरफॉल ली वाल दिखाता हूं तो यह हम पहुंच गया भी वाटरफॉल ली वाल के तरफ यह एक्च्वल में वाटरफॉल तो नहीं है यह ऐसे ही एनिमेटेड है बट काफी अच्छा है तो गाइज अभी देखिए हम में अट्रेक्शन के तरफ जा रहे है एरपोर्ट के जो की काफी अच्छा और काफी बढ़िया है सो यह देखिए गाइज इस में अट्रेक्शन है एरपोर्ट का जो की काफी बड़ा ग्लोब बनाया हुआ है चलिए मैं आपको इस ग्लोब को सामने से दिखाता हूँ अभी यह देखिए काफी बड़ा और काफी अच्छा अट्रेक्शन है इस एरपोर्ट का गाइज आप कभी मॉस्को आता है तो आप इस एरपोर्ट से ट्रैवल कीजिए गाइज ये काफी बहुत अच्छा और काफी ब्यूटिफुल एरपोर्ट है आपको इस एरपोर्ट को एक्सब्लोर करने में काफी मज़ा आएगा और गाइज ये है एरपोर्ट के बहार का व्यू जो की काफी अच्छा है सब्सक्राइब करने वाले हैं हमारी सीट पे बैटे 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 सीट के सामने एक डिस्प्ले लगा होता है जहां के आपको टेक आफ व्यू और प्लेन की सारी ही सारी इंफोर्मेशन स्मल जाती है सब्सक्राइब करने चारे बाते डा सब्सक्राइब करने अब बाते अब खया वाउसको से दिल भी पहुचने के लिए सेयिए करक 372 कि Entertainment so ог जैयुच नहीं leash अम लोग दिली पहुच है वे रैंडिंग सूप हम लोग इंडिया पहुट चुके है मिलते अगले व्लॉग में सी यू सून